बच्चों आपके स्वाधत करते हुए आज हम आटवीक अक्षा के पाट दो दूसरा पाट मिर्च मसाला मिर्च मसाला इस पाट के बरे में कुछ जनकारी देंगे पहली यह पाट लोक कता याने इसकार्त जनपद रा जनपद रा जनपद रा जनपद रा जनपद रिद्धिदे अक्षास गिते गड़ें तवो अधी रितियागी कते गड़ू पूड़ा इनुप पांतनरे करोंदु यावुदे रितिया गुंतहा बरहगल इल्लदे उब्बर वाये मुकांत्रा इंदोब्बरिगे हरलुवुदे उद्धु लोग कता अंतिरू गड़िले नहों प्यरते गड़ेंग पहले हम कभी भी आदमीयों से अपने विचार विचारों को दूसरों के साथ बांटना चाहते हैं तो इसका अरता बच्चों मेरा विशे या मेरा विचारों को दूसरों के साथ बांटने के समय बांटना चाहता है तो लेकिल उसे यहां ध्यान रखना अवश्यक होता है क्योंकि उस बात रजा की बात रजा याने रहस्या रजा की बात रजा की बात होता है रहस्या वाधा मात्तोगलों मात्तोगलन बेरे वलिगे हिलुवागा नम हत्र इना इरुबैको वंदु उत्तम वागरत तकंत कलुप्प्णे इरुबैको बच्चों इस पाट का भाव इस प्रकार है एक दिन श्याम को बोलु आंगण में बैटका दूद पी रहाता बच्चों श्याम के समय श्याम के समय बोलु नामक एक विक्ति ने श्याम के समय आंगण में बैटकर दूद पी रहा है उसे एकदम खांसी आया एकदम उनको खांसी आया खांसी आया खांसी आया दूद का लोटा लुड़क गया अपने हाथ में दूद का लोटा है ना बच्चों इस लोटा लुड़क गया तत्था सोड़ा सा दूद मुह में मुह से लिकाल कर जमीन पर फई गया उनके हाथ में क्वे लोटे से दूद कुछ दूद उसके मुह पर और उसके मुह से आंगन पर भी क्या होगा मुह से निकालकर, जमीन पर भी फइल गया मुकाईले निलगो दो, लोटादले तक करता हालो, निलग के चल तू अन्त थोड़ा सा दूद मुह से निकालकर, जमीन पर फइल गया फइले दूद में उसको दोपंक दिखाया कितने पंक? दोप क्या दिखाया पंक दिखाया कहां दिखाया जमीन पर पैले हुए दूद में बोलू को क्या दिखाया दोग पंक दिखाया बचो देखिए बोलो नाम के एक विक्ति एक दिन स्याम के समय उनके घर के अंगन पर बैटकर क्या पी रहा था दूद पी रहा था उसी समय उनको क्या आया खांसी आया खांसी आने के समय उनके लोटा में लोटा लोड़क गया तता उनका थोड़ा दूद मुह से निकालकर जमीन पर पैल गया उस जमीन पर पैले विये दूद में उनको यहने बोलू को दोद पंक दिकाया दोद पंक दिकाया वहा गबरा गया अपनी पत्नी हीरा को बुला कर कहा बोलू का पत्नी का नाम हीरा हीरा को बुला कर इस दोपंक का रहस्य को इस दोपंके का रहस्य को रज की बात उनके पत्नी से कहा देखो उनके पत्नी को बोलू ने कहा देखो तुम किसी से नहीं कहूंगी देखो तुम किसी से नहीं कहूंगी बोलू ने अपने पत्नी से क्या कहा क्या वादा किया बोलू अपने पत्नी हीरा से वादा किया कि इस बात को किसी को न कहाने का वादा किया किसी को भी न कहाने का वादा किया उस समय तो उनकी पत्नी वादा किया कि देखो तुम किसी से नहीं कहूंगी तो मैं तुम से एक बात बताओं मैं तुम से एक बात बताओं तुम किसी को भी नहीं कहूंगी यहां कहकर करस्म से किसी से नहीं कहूंगी यहां पत्नी ने उनकी पत्नी ने वादा किया कि मैं किसी को भी नहीं कहूंगी यहां वादा देकर पत्नी बोली बोलू ने दूद में पंक की बात बता दी बोलू अपने पत्नी को क्या बताया अपने दूद में आने वाली दोपंक के कहानी दोपंक के बारे में अपने पत्नी से कहा देखो बचो बोलू एक दिन शाम के समय अपने घर के आंगन में बैटकर दूद पी रहा था उस समय उनको खांसी आई उस खांसी आने के बाद अपने हात में पकड़े हुए लोटे से दूद और अपने मुह पर और आंगन पर फैला भी उस फैले दूद में क्या आया दो पंक एने रहके आया इस विशे को अपने पत्नी हीरा से कहने के लिए अपने पत्नी को बुलाया और बुला कर तुम एक किसी एक बात कहुँगा मैं आपको एक बात कहुँगा तुम किसी को भी नहीं बताओ यहां कहकर उनको पत्नी से बुली बुलू ने दूद में आने वाली पंक की बात बता दी उसके बात हीरा इस बात को पचाना पाई देखो बचों हीरा यहने बुलू का पत्नी इस बात को पचाना पाई अन्दरे अरगीसि कोणल आगले इल्ला इरत्त बोलू तन्न बाईयरी बंदंत अहां यहरू रेक्केगल विशेवन्न हिलित तक्ष्ण अहितो ना यानके हिळलला आत्रकों मात कोट्टि दलू हीरा अत्ता पोध तक्ष्ण वे इक यह अदुन्न अरगीसि कोणल आगले इल्ला नानों कोड़ यारिगादु हिळलले बेको अंत्रकों नाके यह मत अंतर है हिरा इस बात्त को पचा न पाई उसको पेट फुलाने लगा नानों यारिगादु हिळलले बेको अंतरकों हिरा के पेट फुलाने लगा अपनी पडोसिन चंपा से कहा पडोसिन याने अपनी घर के पास रहने वाले एक उनकी सहेली के बारे में सहेली के पास याने चंपा हिरा के सहेली चंपा चंपा के पास कहने के लिए गए चंपा के पास कहने के लिए गए चंपा से हीरा ने बोला एक रज की बात बता है मैं आपसे एक राज की बात बता दूंग। राज्विबातियाने रहस्य मातवरना हिड़ली किस्तापड़ती नें तिलकॉंडों चमपाली दीरा हिड़ली जानती हो आज क्या हुआ जानती हो आप आज क्या हुआ उसके मुह से कभूतर के पंक निकले बहुत सारे मुझे चिंता हो रही है पर किसी से मत कहना चमपा बोली तुम भी किसी से मत कहना लोग बात का बतंगर बतंगर बना देंगे देखो बचों, बोलू अपनी पत्नी से कहा, मुझे पीने वाले दूर में दो पंक आये, इस विशेक को अपनी पत्नी से कहा, अपने पत्नी को याने हीरा को इस बात को पचा न पाई इस से उसके पडोसी, याने घर के पास रहने वाले एक महिला, याने उनका सहेली, चमपा से बोली, चमपा के साथ बोले के लिए चमपा के घर जाते थे, उसमें चमपा से कुछ वादा किया, वादा करने के बाद इस विशे को बताते हैं, उस समय क्या हुआ, चमपा बोली, तुम्हु भी किसी को मत कहना, लोग बाख का बतंगर बना दिगे, नोटरी मुक्कले, नाव एनादरो नम्बंगे रहाष्य मात्त वराणने इन्नोपरी एलुपैको वादरे सोप्पो, यच्चरिके एगिरुपैको, यच्कर तंदरे, नाँ लोग थे लटे, नाँ भी बेलद्धिनननी इन्नोपरी примारत नंत दरे, तंदु वन्दिश्तू, शेरिसी, बेरे मरिंके, बेरी बेर आर्त्ता वन बरुत्त बरुथ्द्धा हरित्म्हारितीलि एलुपैक्या, वन संधर्भ़णु थे, कारण, नाउ नम्मा रहस्य वन्ना इद्लोब्बरिगे हेलुवागे एना इदुरुबेको यच्चर की एन्ना वहिस्पेको वन्त हेलता इवत्ति ना पाट्डवन नाव समाप्तवल सोना